वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल सक्सेस फोर यू में आप सब का स्वागत है आज मैं बताने वाला हूं मोडल क्वेश्चन जियोग्रफी का कलास इलेवन सेट टू है सेट कल सेट वन मैंने कल ही बतला दिया था पिछले वीडियो में है यह फुल मार्क शैत्तर का है कि नेरे उप्सिंन नम्मर G जारखन अब क्वहस्चन नंबर 2 कि नोखीत में किस लक्षन इसमे को भौत्टिक लक्षन कहा जाता है इसका है अब क्वहस्चन या से पिर्थवी के किस भाग को घनत्व सर्वधिक होता है इसका एंसर है ऑप्षन नमर ड आंत्रिक क्रोड अब क्वास्चन नमर चार चंदन वन किस तरह के वन के उधारन है इसका एंसर है ऑप्षन नमर सी पर्न पती वन अब क्वास्चन नमर फाइव वीश्यु किस अबसे गहरा महासागर है इसका एंसर है ऑप्षन नमर ड पर सांत महासागर अब क्वास्चन नमर इक्स भुगोल प्रथवी पर छेत्रिये विविनताओं के विवरण तथा व्याक्या से समंधित है परिभासित किया है इसका एंसर है option number ये हेटनर अब question number seven उत्री गुलार्द में पवनों का बाएं और विछेपन होता है इसका एंसर है option number ये गुरुनन के कारण question number eight तित्ली कीस प्राकृतिक आपता से समधित है इसका एंसर है option number B चक्रवात अब question number nine भारत के मिर्दा के उपरी परत रास का मुख्य कारण है इसका एंसर है option number C जलापरदन अब question number 10 आपदा परवन्दन के अंतरगत है इसका एंसर है option number D इनमें से सभी अब question number 11 उतर भारत के मिर्दान में चलने वाली सूच का और गर्मी परवन्दन का हलाती है इसका एंसर है option number A लू अब question number 12 चंद्रमा उपगरा है इसका एंसर है option number B चंद्रमा पिर्थवी का उपगरा है अब question number 13 पिर्थवी की भूपरटी और उपरी मेटल बिल्लकर बनती है इसका एंसर है option number B अस्थर मंडल अब question number 14 किस मिर्दा का निर्मान ज्वाला मुखी भी स्पोर्ट से हुआ है इसका एंसर है option number D काली मिर्दा अब question number 15 निमनलिखीत में से कौन सी नदी बंगाल की स्थोक के नाम से जाने जाती है इसका एंसर है option number D दामोदर अब question number 16 जामू कस्मिर की रजधानी है इसका एंसर है option number ये स्री नगर अब question number 17 इन में से किस नदी में मुझोली द्वी पिस्थित है इसका एंसर है option number C ब्रह्मपूत्र अब question number 18 किस अक्षांस पर 11 जुन की दोपह सुर्य के किरने सीधा पढ़ती है इसका एंसर है option number B अब question number 19 परकास संसलेशन परकिरिया के दोरान परकास की उपस्थित में कार्बन डाय अक्साड जल के साथ मिलकर क्या बनती है इसका एंसर है option number C अब question number 28 परकास सुखे के कारण है इसका एंसर है option number D दरातलिय और भोकम जल का अधिक परियोग अब question number 22 निमने लिखित में से कौन सी भुआकरिती हिम नदी के कारे से हैं समन्दित है इसका एंसर है option number B सर्क अब question number 28 रासाइनिक अक्छेप के समलित है इसका एंसर है option number इसका है option number यह answer oxygen अब question number 24 विश्व की सर्वोच यो परवत चोटी इसका एंसर है option number C मौन्ट एवरेष्ट अब question number 25 कौन सा चाटान गर्म द्रव्य से ठंडा होने से बना है इसका एंसर है option number यह बाल्स्ट अब option number 26 यह विविता सम्रिद होता है इसका एंसर है option number यह उसमें कटी बंदी है छेत्र में अब question number 27 महा साग्रिय जल की उपरी एवं निचली गती की से सम्धित है इसका एंसर है option number C तरंगे से अब question number 28 निनलिखीत में से वह परकिल्य कौन सी है जिसके द्वारत जल द्रव्य से ठोस में बदल जाती है इसका एंसर है option number D अब question number 29 मानो जीवन के लिए सबसे अधिक महत्मे पुरून परकिल्य कौन सा है इसका एंसर है option number B छोब मंडल अब question number 30 अंडबान और निको मा के कौन साथ जल छेतरे अलग करता है इसका एंसर है option number B अब question number 31 इन में से कौन सी रुपांतरित चटान है इसका एंसर है option number B हीरा अब question number 32 इन में से कौन सा ग्रीन हाउस गैस है इसका एंसर है option number option number C थैंक्यू फर वाचिंग व्योडियो अगर मुझे यह व्योडियो आपको अच्छा लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीज़ेगा और बेल एकन को ज़रूर पेस्ट कीज़ेगा थैंक्यू फर वाचिंग व्योडियो